हेलो फ्रेंड, आज के इस क्लास में हम टेट्रागोनल सिस्टम के पॉइंट ग्रुप के बारे में दोस्तों डिस्कशन करेंगे। तो टेट्रागोनल पॉइंट ग्रुप क्या-क्या आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे उस उनके बारे में तो डिस्कशन करेंगे ही। तो पहले समझ लेते हैं कि टेट्रागोनल सिस्टम का रूल क्या-क्या है दोस्तों। दुनिया में जितने भी टेट्रागोनल सिस्टम आपको देखने को मिल रहा है वहाँ पे तीन एक्सिस होते हैं दोस्तों, three axis which are mutually perpendicular to each other. यहाँ पे दोस्तों दो एक्सिस जो होते हैं दोस्तों, A one is equal to A two, दो एक्सिस यहाँ पे इक्वल होते हैं और एक जो वर्टिकल एक्सिस होता है वो C axis is not equal. Okay, तो टेट्रागोनल सिस्टम में A one is perpendicular to A two, A two is perpendicular to C. तो सभी दोस्तों mutually perpendicular to each other होते हैं, but A one axis is equal to A two but is not equal to C axis. Okay, यही दोस्तों टेट्रागोनल सिस्टम, दो एक्सिस यहाँ पे इक्वल होंगे और जो थर्ड एक्सिस और जो वर्टिकल एक्सिस दोस्तों यहाँ पे इक्वल नहीं होता है। तो यही है हमारा टेट्रागोनल सिस्टम, टेट्रागोनल सिस्टम का पॉइंट ग्रुप। तो यहाँ पे क्या-क्या आपको क्लासेस देखने को मिलेंगे मैं इनके बारे में सभी बताऊंगा दोस्तों। जो क्लासेस यहाँ पे हम देखते हैं पॉइंट, पॉइंट ग्रुप यहाँ पे दोस्तों फोर होता है, फोर बार होता है, फोर बाई एम आपको देखने को मिलेगा दोस्तों, फोर टू टू देखने को मिलेगा, उसके बाद दोस्तों फोर एम एम देखने को मिलेगा और दोस्तों क्या है फोर बार टू एम भी देखने को मिलेगा। लास्ट में आपको four by M, two by M, two by M. Okay, four, four bar, four by M, four two two, four M M, four bar two M, four by M, two by M, two by M. यहाँ पे जो आपको तीन यहाँ पे जो प्लेस देख रहे हो दोस्तों, इसको आप एक्स कह सकते हो, इसको आप वाई कह सकते हो, इसको आप जेड कह सकते हो। दोस्तों यहाँ पे रूल जो है टेट्रागोनल सिस्टम में जनरली जो एक्स होता है दोस्तों सी एक्सिस को इंडिकेट करता है। जो ये एक्स होता है आप देख रहे हो दोस्तों, ये ऑलवेज सी एक्सिस को इंडिकेट करता है और C axis always four fold symmetry होता है। टेट्रागोनल सिस्टम मतलब सी एक्सिस जो होता है दोस्तों फोर फोल्ड सिमेट्री है सी एक्सिस को, और ये जो दो आप देख रहे हो टू बाई एम, ये जो वाई वाला का घर है दोस्तों, ये आपका A one and A two axis को बिलोंग करता है और ये आपका डायगोनल एक्सिस को बिलोंग करता है, D one and D two. किसी भी टेट्रागोनल सिस्टम में दोस्तों जो होलोहेड्रल फॉर्म में क्रिस्टलाइज करता है उसका एक सी एक्सिस होता है, दो आपको direct A one and A two axis मिल जाएंगे दोस्तों और दो डायगोनल सिमेट्री यहाँ पे देखने को मिलता है। क्योंकि टेट्रागोनल सिस्टम पे आपको ही पता है दोस्तों one axis of one C axis symmetry, okay. Then दूसरा दोस्तों ए वन ए टू में आपको दो सिमेट्री एलिमेंट देखने को मिल जाएंगे और दोस्तों डी वन डी टू के डायरेक्शन में आपको डायगोनल डायरेक्शन में आपको दो सिमेट्री देखने को मिल जाएंगे। तो यही है दोस्तों, यहाँ पे आपको ऐसे ही करना होगा पॉइंट ग्रुप, जैसे कि यहाँ पे फोर टू टू दिया गया है। ये दोस्तों यहाँ पे सी एक्सिस का काम करेंगे, यहाँ पे दोस्तों A one and A two axis का काम करेंगे और यहाँ पे दोस्तों D one and D two axis का काम करेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हम एक एक पॉइंट ग्रुप को यहाँ पे डिस्कशन करते हैं। पहला दोस्तों फोर का काम होगा। ओके, पहला दोस्तों हम फोर का काम करेंगे। तो फोर क्या होता है दोस्तों, पहले ये सी एक्सिस को इंडिकेट करता है। यह हो गया हमारा क्या है दोस्तों, सी एक्सिस। सी एक्सिस है फोर फोल्ड सिमेट्री। आप यहाँ पे फोर फोल्ड सिमेट्री देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारा सी एक्सिस हो गया दोस्तों। इसको पूरा डार्क कर लेते हैं, हमारा हो गया सी एक्सिस। ओके, उसके बाद दोस्तों हम A one A two axis draw करेंगे। ये हमारा ए वन एक्सिस है, ये हमारा ए टू एक्सिस है, क्योंकि all the equal axis, all are the equal axis, A one A two axis हो गया। तो यहाँ पे फोर फोल्ड सिमेट्री दिए गए हैं दोस्तों। तो हर एक फेस दोस्तों एवरी 90 डिग्री पोजीशन पे आता है। हर एक फेस दोस्तों यहाँ पे अगर पॉइंट दे देंगे तो ये फेस दोस्तों यहाँ पे आएगा, सेम फेस दोस्तों 90 डिग्री, हर 90 डिग्री में आपको यहाँ पे फेस देखने को मिलेगा। ओके, तो यही है दोस्तों फोर का काम हो गया। यहाँ पे ए वन ए टू नहीं दिया गया है, डी वन डी टू नहीं दिया गया है। और एक इमेज में यहाँ पे ड्रॉ करना चाहूँगा, ये होता है क्या, फोर बार। फोर बार का मतलब क्या है, फोर तो है दोस्तों, ये जो बार का मतलब रोटो इन्वर्जन हुआ है दोस्तों, हर 90 डिग्री में रोटेट करके दोस्तों इन्वर्टेड ही हुआ है। Okay, rotation roto inversion plus मतलब क्या है दोस्तों, फोर फोल्ड रोटेशन हुआ है, उसके साथ इन्वर्जन, रोटेशन प्लस इन्वर्जन। तो कैसे हम ड्रॉ करेंगे दोस्तों, इसको हम देखते हैं। ये दोस्तों फोर बार का हम ड्रॉ करेंगे तो ये हमारा हो गया क्या, फोर बार। ओके, ये हमारा हो गया दोस्तों फोर बार। फोर बार का ऐसे इसका नोटेशन दिया जाता है दोस्तों। ओके, बस उसके बाद दोस्तों ए वन ए टू हम ड्रॉ करेंगे। ये हमारा ए वन एक्सिस है, ये हमारा ए टू एक्सिस है दोस्तों, हम लिख भी देते हैं ए वन ए टू। दोस्तों यहाँ पे ऐसा ही एक फेस आएगा दोस्तों, ये फेस, लेकिन ये दोस्तों ये फेस जो है ये दोस्तों 90 डिग्री रोटेट करेगा एंड इन्वर्ट हो जाएगा, रोटेट करेगा और इन्वर्ट हो जाएगा। तो इसका जो इमेज है दोस्तों यहाँ पे रोटेट कर रहा है 90 डिग्री लेकिन इन्वर्ट हो रहा है, तो यहाँ पे बनेगा दोस्तों रोटेट एंड इन्वर्ट। दोस्तों यहाँ ये जो इमेज है ये दोस्तों रोटेट करेगा 90 डिग्री यहाँ तक आएगा, 90 डिग्री रोटेट करेगा तो यहाँ तक आएगा, तो यहाँ से दोस्तों इन्वर्ट करेगा यहाँ पे। ओके, तो रोटेट, ये दोस्तों हमारा रोटेट किया लेकिन यहाँ पे दोस्तों हमारा इन्वर्ट हो गया। ओके, ये जो आपने यहाँ पे इसको हम रोटेट करके यहाँ पे रखे इन्वर्टेड करके, ये दोस्तों अभी रोटेट करेगा 90 डिग्री यहाँ पे लेकिन इन्वर्टेड हो जाएगा यहाँ पे। ओके, रोटेट 90 डिग्री इन्वर्टेड, तो इसको हम बोलते हैं दोस्तों रोटो इन्वर्जन। ओके, बस यही है दोस्तों, रोटो इन्वर्जन गलती कर दिया थोड़ा। ये दोस्तों अगर 90 डिग्री यहाँ पे रोटेट करेगा तो यहाँ पे एसआई में जाएगा, इन्वर्टेड ही में जाएगा दोस्तों। यही है दोस्तों फोर का काम, फोर बार का काम। फोर बार का क्या है दोस्तों, फोर का काम एवरी 90 डिग्री में आएगा, एवरी 90 डिग्री में आप देख सकते हैं यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे एवरी 90 डिग्री पे क्या हो रहा है दोस्तों, ये रोटेट तो होगा लेकिन इन्वर्टेड हो जाएगा। ये दोस्तों रोटेट तो होगा लेकिन इन्वर्टेड, रोटेट तो होगा लेकिन इन्वर्टेड हो जाएगा दोस्तों। ओके, तो यही है दोस्तों इसका फिगर।
आप देख भी सकते हैं यहाँ पे दोस्तों ये एक फोर फेस है, ये एक फेस, दो, तीन, पीछे एक साइड में एक, चार फेस दोस्तों। इसको हम टेट्रागोनल पिरामिड बोलते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों एवरी 90 डिग्री में रोटेशन कर रहा है, ये एवरी 90 डिग्री रोटेशन कर रहा है। लेकिन फोर बार क्या है दोस्तों, यहाँ पे दोस्तों रोटेट तो कर रहा है लेकिन इन्वर्टेड हो रहा है। ये देखिए फिगर, ये वाला जो फेस है दोस्तों इसके बाजू वाले में देखिए उल्टा दिया गया है, रोटेट तो कर रहा है लेकिन इन्वर्टेड हो रहा है। तो इन्वर्टेड के कारण ये वाला फेस उसका अपोजिट इन्वर्टेड फेस दिया जाएगा, ये वाला 90 डिग्री इन्वर्टेड फेस, ये वाला 90, ये वाला 90 डिग्री इन्वर्टेड फेस। तो ये देख सकते हैं आप दोस्तों यहाँ पे। ओके, इसको हम टेट्रागोनल डाइस्पेनोइड बोलते हैं। ये टेट्रागोनल क्या है, पिरामिड है, जो कि आप देख सकते हैं ओपन फॉर्म है, क्योंकि ऊपर पिरामिड मतलब दोस्तों एक कॉमन एक्सिस पे सभी फेस कट कर रहे हैं, तो ये डाइस्पेनोइड है दोस्तों, टेट्रागोनल डाइस्पेनोइड। ओके, उसके बाद दोस्तों फोर बाई एम दिया गया है, ये देखिए दोस्तों फोर बाई एम, तो ऊपर में फोर फोल्ड है दोस्तों, ये चार फेस वाला तो आप, आपको ऊपर में बन जाएगा, लेकिन जो सी एक्सिस है दोस्तों, सी एक्सिस में भी एक मिरर प्लेन है, इसका मतलब नीचे भी वही फोर फेस आपको देखने को मिलेगा। तो टेट्रागोनल इसको डाई पिरामिड बोलते हैं। टेट्रागोनल आप इसको क्या बोलते हैं दोस्तों, डाई पिरामिड। ऊपर में ये जैसा था फोर का, नीचे में अगर यहाँ पे एक मिरर प्लेन हो गया तो नीचे में भी वही दोस्तों फिगर आ जाएगा दोस्तों। ये देखिए ऊपर चार फेस, नीचे भी दोस्तों चार फेस, तो इसको टेट्रागोनल डाई पिरामिड, यहाँ पे टेट्रागोनल पिरामिड है दोस्तों, यहाँ पे टेट्रागोनल डाई पिरामिड। कोई नहीं दोस्तों, सेम ही होगा, आप ओनली प्रोसेस को फॉलो कीजिएगा। फोर बाई एम किसको इंडिकेट करता है दोस्तों, सी एक्सिस को इंडिकेट करता है। तो देखिए पहले सी एक्सिस को ड्रॉ कर लीजिए। ओके, लेकिन जब सी एक्सिस मिरर प्लेन होता है दोस्तों तो ये हमारा सॉलिड लाइन होता है, तो आपको यहाँ पे क्या बनाना पड़ेगा, सॉलिड लाइन बनाना पड़ेगा और सी एक्सिस को बनाना पड़ेगा। ये आपका हो गया C axis. Okay, roto inversion नहीं है तो इसीलिए पूरा डार्क कर रहे हैं। तो ये आपका ए वन एक्सिस है दोस्तों, ये आपका हमारा ए टू एक्सिस है, बस ए वन एक्सिस ड्रॉ कर लिए, ए टू एक्सिस भी ड्रॉ कर लिए। अब दोस्तों मिरर प्लेन, तो पहले फोर का काम कर लेते हैं। ये हमारा फोर का काम हो गया दोस्तों, लेकिन नीचे भी एक फेस है, ऊपर वाला का तो काम कर गया, कर दिया दोस्तों, नीचे भी एक फेस है, तो नीचे फेस के कारण फोर बाई एम में ऐसे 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 आ जाएगा दोस्तों। ओके, जब दोस्तों सी एक्सिस सॉलिड लाइन होता है तो आपको ऐसे इमेज ही देखने को मिलेंगे, ऐसे पॉइंट के साथ ऐसे। ओके, तो यही है दोस्तों, आप देखिए यहाँ पे फोर बाई एम कैसा दिया गया है। ये देखिए फोर फोर दोस्तों, इसमें एक पॉइंट आया, इसमें एक पॉइंट आया, हर 90 डिग्री में पॉइंट आया, लेकिन इसके साथ बस यही है दोस्तों, हर 90 डिग्री पे।
ओके, इसको हम टेट्रागोनल डाइपिरामिड बोलते हैं। अब देखेंगे four two two, four two two, ये दोस्तों सी एक्सिस को इंडिकेट करता है, ये हमारा A one axis, A two axis को इंडिकेट करता है, ये हमारा D one axis and D two axis को इंडिकेट करता है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, पहले फोर का काम कर लेते हैं। फोर का काम कैसा होता है दोस्तों? ओके, ये हमारा फोर का काम हो गया, ये हमारा ए वन, ये हमारा ए टू, ए वन, ये ए टू। ओके, तो फोर का काम कैसे करेंगे दोस्तों, ये पॉइंट ले लिए एक दो तीन चार एवरी नाइन्टी डिग्री में। लेकिन दोस्तों यहाँ पे टू दिया गया है, A one A two axis में दोस्तों टू फोल्ड सिमेट्री है, तो टू फोल्ड सिमेट्री में यहाँ पे बना रहा हूँ। ये देखिए हमारा टू फोल्ड सिमेट्री, ये देखिए हमारा टू फोल्ड सिमेट्री, ये देखिए दोस्तों हमारा टू फोल्ड सिमेट्री। तो इसके बाद हम ये जो आपने फिगर ड्रॉ किया था, ये जो पॉइंट दिया था टू फोल्ड के कारण दोस्तों यहाँ पे आपको ऐसा करना पड़ेगा, टू फोल्ड के कारण दोस्तों यहाँ पे आपको ऐसा करना पड़ेगा, टू फोल्ड के कारण दोस्तों ऐसा, टू फोल्ड के कारण ऐसा। तो दोस्तों ए वन ए टू का काम खत्म हो गया। अभी डी वन डी टू का काम करते हैं दोस्तों। ओके, आपको ही पता है टेट्रागोनल फोर फोल्ड के कारण एवरी जो यहाँ पे आपने पॉइंट दिया है दोस्तों हर 90 डिग्री में उतना ही आएगा दोस्तों। ओके, उसके बाद डी वन डी टू का ड्रॉ करना है दोस्तों। ये हो गया हमारा डी वन, ये हो गया हमारा डी टू। ओके, और टू दिया गया है तो टू फोल्ड आप सभी में ड्रॉ कर लीजिए। टू दिया गया है तो मतलब टू फोल्ड ड्रॉ करना है, बस काम खत्म हो गया। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे फोर टू टू का काम हमने कैसे किया। फोर टू टू का काम पहले फोर का काम कर दिए दोस्तों। मैं आपको कंफ्यूज ना होने के लिए फिर से यहाँ पे दोहराना चाहता हूँ। पहले हमने कुछ नहीं किया, फोर का काम पहले कर लिया, फोर का काम कर लिया दोस्तों, फोर का काम इतना ही बस। ओके, ये सी एक्सिस है which is four four symmetry, तो फोर का काम हो गया। तो आप दोस्तों ए वन ए टू का काम करेंगे, ये आपका ए वन का काम हो गया, ए वन का काम हो गया, उसके बाद ए टू का भी काम हो गया। तो फोर का काम ये ए वन है, ये ए टू है। फोर का काम ऐसे करते हैं, फोर जब हमने ड्रॉ किया था तो ऐसे ही ड्रॉ किया था, लेकिन यहाँ पे दोस्तों टू फोल्ड दिया गया है तो यहाँ पे टू फोल्ड थोड़ा बना लीजिए। ओके, यहाँ पे थोड़ा एलिप्टिकल बना लीजिए। ओके, टू फोल्ड जब करेंगे दोस्तों, ये वाला जो यहाँ पे आपको पॉइंट दिया गया है वो कैसे आएगा दोस्तों, ऐसे आएगा। ये वाला जो पॉइंट है ऐसे आएगा, ये वाला जो पॉइंट है ऐसे आएगा, ये वाला जो पॉइंट ऐसे आएगा दोस्तों। बस काम खत्म हो गया, फोर टू का काम हो गया। अभी टू का काम करना है। टू का काम कैसे करेंगे दोस्तों, ये वाला देखिए डी वन यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं, डी वन आप ड्रॉ कर लीजिए। ये दोस्तों आपका डी टू है। Okay, D one D two आपने ड्रॉ कर लिया, इसमें D one and D two, लेकिन ये लिख भी सकते हैं डी वन, ये लिख सकते हैं डी टू। यहाँ पे दोस्तों टू फोल्ड दिया गया है तो टू फोल्ड आपको यहाँ पे ड्रॉ करना पड़ेगा। ये देखिए दोस्तों टू फोल्ड में ड्रॉ कर रहा हूँ।
ओके, तो हो गया हमारा फोर टू टू का काम हो गया। तो ये देख सकते हैं फोर टू टू का काम एवरी नाइन्टी डिग्री में आपको रिपीटेशन फेस का रिपीटेशन आ रहा है। और ये देखिए दोस्तों, ओके, यहाँ पे टू फोर का दिया नहीं है कुछ, यहाँ पे टू फोर भी होने वाला है। ओके, और ये आपका फिगर देख सकते हैं, ये ये ऊपर में दोस्तों आपको चार फेस देखने को मिलेगा और दोस्तों नीचे भी, और डायगोनल सिमेट्री भी देखने को मिलेगा। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, फोर टू टू के बाद फोर एम एम होता है दोस्तों। तो फोर का काम हम पहले करते हैं, ये हमारा, ये हमारा दोस्तों फोर, ओके, ये हमारा हो गया फोर। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, फोर का काम करने के लिए हमें A one A two draw करना पड़ेगा। ये हमारा A one A two. Four में क्या होता था दोस्तों, यहाँ पे एक पॉइंट था, यहाँ पे एक पॉइंट, यहाँ पे एक पॉइंट, यहाँ पे एक पॉइंट। एम मतलब क्या है दोस्तों, ए वन और ए टू जो होते हैं मिरर प्लेन होते हैं। तो ये दोस्तों डॉटेड लाइन के बदले में मिरर प्लेन के कारण दोस्तों सॉलिड लाइन बन जाएगा। तो मैंने यहाँ पे सॉलिड लाइन ड्रॉ कर लिया, यहाँ पे भी दोस्तों सॉलिड लाइन ड्रॉ कर लिया। ओके, तो ये मिरर प्लेन है। मिरर प्लेन के कारण दोस्तों ये वाला प्लेन यहाँ पे रिपीट होंगे, ये वाला यहाँ पे रिपीट, ये वाला यहाँ पे रिपीट होंगे। तो चलिए दोस्तों इसको रिपीट करते हैं। ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया दोस्तों, ये हो गया। मिरर के कारण दोस्तों आपको मतलब कलर थोड़ा चेंज कर दिया, लेकिन आपको समझ में आ गया। तो मिरर के कलर कारण आपको ऐसे देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों डी वन डी टू हमने ड्रॉ नहीं किया, तो डी वन डी टू हम यहाँ पे ड्रॉ करते हैं। ये आपका दोस्तों डी वन एक्सिस, ओके, ये दोस्तों आपका D two, D two, D one, okay. तो बस यही है डायगोनल दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं फोर एम एम, ओके, सभी दोस्तों आठ सॉलिड, सॉरी ये दोस्तों डी वन जो डी टू है दोस्तों ये सॉलिड लाइन बनेगी क्योंकि ये दोस्तों मिरर प्लेन है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डी वन, ये दोस्तों आपका डी टू, ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं सभी सॉलिड लाइन में बनेंगे दोस्तों, ये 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 ये। तो फोर एम एम दोस्तों जस्ट ट्रिक याद रख लीजिए, फोर एम एम ये सी एक्सिस का काम करेंगे, यहाँ पे ए वन ए टू का काम करेंगे, यहाँ पे D one and D two का काम करेंगे। तो पहले सी एक्सिस ड्रॉ कर लेते हैं, एक पेन से ही मैं बनाने की कोशिश करूंगा दोस्तों। ये हमारा सी एक्सिस का काम हो गया, ओके, सी एक्सिस। अब कलर नहीं देंगे तो भी चलेगा। ये आपका ए वन एक्सिस, ये आपका ए टू एक्सिस दोस्तों। तो यहाँ पे एक पॉइंट देंगे तो यहाँ पे रिपीट होगा एवरी नाइन्टी डिग्री में, लेकिन यहाँ पे A one A two mirror plane है दोस्तों, तो इसके कारण यहाँ पे मिरर इमेज तैयार हो जाएगा। ओके, मिरर इमेज के कारण ये दोस्तों ये जो पॉइंट आपने यहाँ पे दिया गया है तो इसको हम ऐसे ही रिपीट होगा दोस्तों, ऐसे ही रिपीट होगा। ओके, ये हो गया फोर एम का काम हो गया। अब हम करेंगे दोस्तों डी वन डी टू का काम। डी वन डी टू हम यहाँ पे ड्रॉ करते हैं, ये हमारा डी वन एक्सिस है, ओके, और ये हमारा डी टू एक्सिस है। लेकिन मिरर प्लेन के कारण तो ये दोस्तों आपका सॉलिड लाइन आ जाएगा, ये आपका दोस्तों सॉलिड लाइन आ जाएगा, बस काम हो गया खत्म। यही है दोस्तों फोर एम एम। ये हमारा ए वन एक्सिस है, ये हम ए टू एक्सिस है, ये डी वन एक्सिस है और ये डी टू एक्सिस है। ओके, उसके बाद हम ड्रॉ करते हैं, इसको हम डाई टेट्रागोनल पिरामिड बोलते हैं। एक ओपन फॉर्म है दोस्तों। यहाँ पे डाई टेट्रागोनल मतलब चार फेसेस के बदले में आठ फेसेस यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। ओके, मिरर प्लेन के कारण जनरली। अभी हम फोर बार टू एम के बारे में ब, ब, मतलब बनाएँगे दोस्तों। फोर बार टू एम ये किसको इंडिकेट करता है? सी एक्सिस। ये दोस्तों आपका A one A two axis, ये आपका दोस्तों D one and D two axis को ये इंडिकेट करता है। तो दोस्तों फोर का फोर बार का काम करते हैं, हम पहले भी कर चुके हैं फोर बार का काम। तो दोस्तों यहाँ पे हम फोर फोल्ड करते हैं, लेकिन यहाँ पे देखिए दोस्तों एक फोर बार दिया गया है, तो रोटो इन्वर्जन का यहाँ पे नोटेशन आएगा। ये आपने रोटो इन्वर्जन बना लिए दोस्तों। तो उसके बाद A one A two axis draw करते हैं। ये आपका ए वन हो गया, ये आपका ए टू हो गया, क्योंकि A one A two perpendicular to each other, A one हो गया, ए टू हो गया। ओके, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम पॉइंट दे देते हैं, लेकिन फोर बार का यहाँ पे दबदबा है, तो फोर बार कैसे होता है, यहाँ पे अगर पॉइंट देंगे तो 90 डिग्री रोटेट करेगा एंड इन्वर्टेड हो जाएगा। तो दोस्तों ये इमेज यहाँ पे ऐसा बनेगा, और वही सेम इमेज यहाँ पे 90 डिग्री रोटेट करेगा एंड इन्वर्टेड हो जाएगा, तो वही इमेज दोस्तों यहाँ पे ऐसा बनेगा। एंड इसको अगर 90 डिग्री रोटेट करेंगे और इन्वर्टेड करेंगे, यहाँ पे 90 डिग्री रोटेट एंड इन्वर्टेड करेंगे तो यहाँ पे होगा दोस्तों, तो कैसा इमेज बनेगा आप समझ सकते हैं ऐसा। ओके, और दोस्तों यहाँ पे फोर बार का काम तो खत्म ही हो गया। अभी टू का काम देखते हैं। A one A two two fold symmetry है दोस्तों, तो आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा दोस्तों, टू फोल्ड आपको ड्रॉ करना पड़ेगा। ये देखिए टू फोल्ड आपको यहाँ पे ऐसे ड्रॉ करना पड़ेगा। टू फोल्ड आपने ड्रॉ कर लिए। टू फोल्ड ड्रॉ करने के कारण ये वाला जो इमेज आपने बनाया है दोस्तों, टू फोल्ड के कारण यहाँ पे ऐसे आएंगे। कैसे आएंगे दोस्तों, ऐसे आएंगे। और ये जो इमेज आपने बनाया है, ये जो इमेज आपने यहाँ पे बनाए हैं, तो आपका इमेज ऐसा आएगा दोस्तों। ये सेम इमेज है, ये कैसा आएगा दोस्तों कि ऐसा आएगा। और ये जो इमेज है दोस्तों ये कैसा आएगा दोस्तों, ऐसा आएगा। तो ये हो गया टू का काम हमारा ख़त्म हो गया, क्योंकि यहाँ पे टू फोल्ड है दोस्तों ए वन ए टू में। उसके बाद डी वन डी टू में दोस्तों मिरर प्लेन है। डी वन डी टू में मिरर प्लेन आपको बनाने होंगे। तो ये हो गया हमारा एक मिरर प्लेन, ये भी हो गया दोस्तों एक मिरर प्लेन। बस काम खत्म हो गया। इसको आप रिप्रेजेंट कर देंगे, डी वन है, ये डी टू है। तो दोस्तों ज़्यादातर काम इन दोनों एक्सिस में ही होता है। ओके, आपने पहले फोर बार का काम करना है, उसके बाद दोस्तों टू का काम करना है, उसके बाद मिरर प्लेन का काम करना है। ओके, ये डी वन डी टू है, ये दोस्तों आपका A one and A two है। ए वन ए टू यहाँ पे दोस्तों टू फोल्ड सिमेट्री है। आप इमेज को देख, देख सकते हैं, आप यहाँ पे भी स्टडी कर सकते हैं दोस्तों कैसे ये इमेज और ये इमेज कैसे रिलेटेड है। दोस्तों ये दोनों डिवाइड करके किया है तो इसका ये मतलब कि फिगर है। टेट्रागोनल स्कैलेनोहेड्रॉन इसको बोलते हैं, फोर बार टू बाई एम को, सॉरी फोर बार टू एम को टेट्रागोनल स्कैलेनोहेड्रॉन बोलते हैं। तो पहले आपको एम का काम करना है, सॉरी पहले आपको फोर का काम करना है, उसके बाद टू का काम करना है एंड लास्ट में आपको डी वन डी टू का काम करना है। ओके, देन उसके बाद दोस्तों important four by M, two by M, two by M, ये दोस्तों हमारा होलोहेड्रल क्लास है। Four by M, two by M, two by M, ये आपका सी का काम होगा, ये आपका ए वन ए टू का काम है, ये आपका D one and D two का काम है। दोस्तों पहले सी का काम करते हैं, फोर बाई एम का काम कर लेते हैं। दोस्तों सी एक्सिस यही है दोस्तों, हमारा सी एक्सिस यही है। यहाँ पे आप फोर फोल्ड ड्रॉ कर लीजिए। Okay, four fold roto inversion नहीं है दोस्तों, ऐसा आएगा। ओके, लेकिन देखिए फोर बाई एम दिया गया है, फोर बाई एम होता था तो कैसे दिखता था पूरा दोस्तों, सी एक्सिस पे एक मिरर प्लेन है तो ऐसा इमेज बनेगा दोस्तों। उसके बाद दोस्तों हम A one A two draw करते हैं, ये हमारा ए वन हो गया, ये हमारा ए टू हो गया। जब दोस्तों फोर बाई एम करते थे तो आप समझ ही सकते थे, ऐसे करते थे और हर 90 डिग्री पे दोस्तों ऐसे ऐसे ऐसे, यहाँ पे भी ऐसे ही करेंगे दोस्तों फोर बाई एम में, ऐसे ऐसे, क्योंकि सी एक्सिस पे दोस्तों एक परपेंडिकुलर गया हुआ है तो काम हो गया था। उसके बाद दोस्तों टू बाई एम दिया गया है, टू बाई एम मतलब ए वन ए टू तो है ही, उसके साथ एक परपेंडिकुलर मिरर प्लेन भी दोस्तों है। तो दोस्तों यहाँ पे परपेंडिकुलर मिरर प्लेन के कारण ये ऐसे बन जाएगा दोस्तों, और ये भी दोस्तों ऐसे बन जाएगा, बस काम खत्म हो गया। Okay, A one A two बन गया। तो ये मिरर प्लेन के कारण दोस्तों ए, ए वन को मिरर प्लेन ए टू और ए टू को मिरर प्लेन एक ए वन, तो दोस्तों ये म्यूचुअली मिरर प्लेन ही बनेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आपको कैसे इमेज ड्रॉ करना है, देखिए इसको आपको यहाँ पे मिरर प्लेन के कारण ऐसा रिपीट करना होगा, मिरर प्लेन के कारण ऐसा, ओके, मिरर प्लेन के कारण ऐसा ही आपको यहाँ पे ड्रॉ करना होगा। उसके बाद दोस्तों टू बाई एम कैसे ड्रॉ करेंगे, आपको यहाँ पे डी, ये दोस्तों आपका ए वन का काम हो गया, ए टू का काम हो गया। तो four by M, two by M का काम हमने यहाँ पे ख़त्म कर चुके हैं। अभी बचा हुआ है कितना, two by M. Two by M को कैसे ड्रॉ करेंगे, D one D two diagonal axis आप ड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन टू बाई एम दिया गया है तो दोस्तों भट मतलब कि पूरा सॉलिड लाइन आएंगे। टू बाई एम अगर मिरर प्लेन देता है तो सॉलिड लाइन आता है दोस्तों, यही है मिरर प्लेन। और इसके साथ दोस्तों टू भी दिया गया है तो टू फोल्ड यहाँ पे भी आप दे सकते हैं, टू फोल्ड यहाँ पे भी आप देख सकते हैं। ओके, ये आपका टू फोल्ड हो गया दोस्तों, ये टू फोल्ड हमने यहाँ पे ए वन ए टू पे टू फोल्ड नहीं दिया है दोस्तों, ये ए वन ए टू पे भी टू फोल्ड दे देंगे, क्योंकि यहाँ पे तो मिरर प्लेन ही दिए थे, लेकिन टू फोल्ड भी है दोस्तों। यहाँ पे देखिए सभी में टू फोल्ड दिया गया है। ओके, सभी में दोस्तों टू फोल्ड दिया गया है, तो इसको थोड़ा ध्यान में रख देना।
ये देखिए दोस्तों, four by M, two by M, two by M, इसको हम बोलते हैं डाई टेट्रागोनल डाई पिरामिड। ऊपर भी एक डाई टेट्रागोनल है, नीचे भी एक डाई, डाई पिरामिड है। दो अगर ये देखिए सी एक्सिस को मिरर प्लेन, ये हमारा सी एक्सिस है, इसमें एक मिरर प्लेन आप देख सकते हैं। ओके, इमेज आपको ऐसा दिखेगा दोस्तों, ये आपका इमेज है। ओके, पहले आपको क्या करना पड़ेगा, प्रोसेस बता रहा हूँ। ओके, पहले आपको फोर बाई एम ड्रॉ करना होगा। फोर बाई एम ड्रॉ कैसे करते थे दोस्तों, ये सी एक्सिस परपेंडिकुलर है तो ऐसे ड्रॉ करते थे। यहाँ पे एक आपका सी एक्सिस हो गया, ओके, सी एक्सिस आपका हो गया। इसके बाद A one A two axis draw कर लीजिए। तो यहाँ पे एक ऐसा इमेज आता था, यहाँ पे एक ऐसा इमेज आता था, ऐसा ऐसा। लेकिन इसके साथ दोस्तों टू बाई एम भी है। टू बाई एम का मतलब क्या है दोस्तों, ये मिरर प्लेन है दोस्तों, ये मिरर प्लेन है, ये भी दोस्तों आपका मिरर प्लेन है। ओके, मिरर प्लेन के कारण दोस्तों ये ये यहाँ पे रिपीट हो जाएगा, ये यहाँ पे रिपीट हो जाएगा, ऐसे आपको बन जाएगा। और दोस्तों टू फोल्ड के कारण यहाँ पे आपको टू फोल्ड देना है। ये आपका टू फोल्ड है, ये आपका टू फोल्ड है, ये आपका टू फोल्ड है, ये आपका टू फोल्ड है। ओके, टू फोल्ड भी बन गया। उसके बाद दोस्तों टू बाई एम है, उसके बाद टू बाई एम है, तो यहाँ पे आपको टू बाई एम ड्रॉ करना है। ये देखिए दोस्तों टू बाई एम हम यहाँ पे ड्रॉ करना है, बस कुछ नहीं, बस काम खत्म हो गया। तो यही है दोस्तों, यही है दोस्तों टेट्रागोनल सिस्टम, जहाँ पे हमने स्टडी किए डाई टेट्रागोनल डाई पिरामिड के बारे में, टेट्रागोनल स्केलिनोहेड्रल के बारे में, डाई टेट्रागोनल पिरामिड के बारे में। ओके, तो थोड़ा इसको याद रख लीजिएगा ताकि आपको आने वाले समय में बहुत आसानी। ये दोस्तों फोर का टेट्रागोनल पिरामिडल क्लास, ये tetragonal disphenoidal class, tetragonal dipyramidal class, ऊपर भी है एक नीचे भी है। ओके, एक ऊपर पिरामिड है, नीचे पिरामिड है, तो एक पिरामिड नहीं दोस्तों दो पिरामिड है, टेट्रागोनल डाई पिरामिड बोलते हैं। ये दोस्तों टेट्रागोनल ट्रापिजोहेड्रल, क्योंकि यहाँ पे जो फेस होते हैं ट्रापिजोहेड्रल फेस में आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे दोस्तों tetragonal pyramidal class four M M, four bar two M को टेट्रागोनल स्केलिनोहेड्रल बोलते हैं, four by M, two by M, two by M को हम di tetragonal, di tetragonal di pyramidal class बोलते हैं। Thank you दोस्तों।